Welcome to my YouTube channel अल्फाज मेरे। रात के 2 बजे हैं और मन में कई सारी बातों के बताशे बन रहे हैं, जिन्हें मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो शुरू करते हैं। कुछ अनजानी तो कुछ जानी पहचानी बातें करते हैं। आज का टाइटल है Lockdown fursat ka। चलिए तो फिर कुछ जानी पहचानी बातें करते हैं। सच है ना, रिश्ते हमारे बंद संदूक में सो से गए हैं। सच है ना, रिश्ते हमारे बंद संदूक में सो से गए हैं। बहुत दौड़ी मैं ट्रेन की तरह ए ज़िंदगी, बहुत दौड़ी मैं ट्रेन की तरह ए ज़िंदगी, पर कम वक्त मेरा स्टेशन आने का नाम ही नहीं लेता। कई बार सोचा चलो थोड़ा लेट हो जाते हैं, आज थम जाते हैं, पर नहीं, वक्त के साथ या फिर कहें कि वक्त से आगे निकलने की जो ज़िद हम सब ने ठानी है ना, वक्त से आगे निकलने की जो ज़िद हम सब ने ठानी है ना, उसके सामने <laughs> सूरज दादा और चंदा मामा को भी हम सब ठेंगा दिखाने लगे हैं। अपनी अपनी मंजिलों का इस कदर पीछा कर रहे हैं कि ख्वाहिशें हमारी परछाई बन बैठी और जो रिश्ते हमारी परछाई होने चाहिए वो हमारी बेड़ियाँ बन बैठे। क्या इस भंवर जाल से बचने का हम सबने कभी सोचा था? सोचना चाहा फिर भी सोच न सके। पर आज इस धरती माँ ने अपना एक अलग रूप दिखाया। उस प्रकृति रूपी शक्ति के सामने हम सब इंसान नहीं, मच्छर मक्खी की भांति उजड़ रहे हैं। आज इस धरती माँ ने अपना एक अलग रूप दिखाया। उस प्रकृति रूपी शक्ति के सामने हम सब इंसान नहीं, मच्छर मक्खी की भांति उजड़ रहे हैं। मुद्दतों से इंतज़ार था कुछ फुर्सत के लम्हों का। तरसते थे, अरमा था हर शख्स का कि बस कुछ पल इत्मीनान के।
तरसते थे, अरमा था हर शख्स का कि बस कुछ पल इत्मीनान के, पर आज जब मिले तो ऐसे मिले मानो जैसे किसी, आज जब मिले तो ऐसे मिले मानो जैसे कोई जहरीली इच्छाधारी नागिन अपने फन फैलाए बैठी है किसी बदले की आग में, खुद भी जल रही है और घृणा में हमें भी जला रही है। क्या हमें फुर्सत का ऐसा Lockdown चाहिए था? नहीं, बिल्कुल नहीं। एक नन्हे बच्चे की तरह जिस तरह हम सब मचल रहे हैं अपनी ख्वाहिशों के पीछे, सब रिश्तों को कुचलते हुए। तो दोस्तों, एक बात याद रखना, ये Lockdown हमसे लाखों करोड़ों छीन रहा है। ये Lockdown हमसे लाखों करोड़ों की दौलत छीन रहा है, तो दूसरी तरफ दिलों में मिठास घोल रहा है। तो दूसरी तरफ दिलों में मिठास घोल रहा है, दूर होकर भी नज़दीकियों का सुर बिखेर रहा है, अपनों से अपनों के बीच का राग छेड़ रहा है। ये Lockdown हमसे लाखों करोड़ों छीन रहा है, तो दूसरी तरफ दिलों में मिठास घोल रहा है, दूर होकर भी नज़दीकियों का सुर बिखेर रहा है, अपनों से अपनों के बीच का राग छेड़ रहा है। समय की इस अविरल धारा में बह जाए तो अच्छा है। इस Lockdown में फुर्सत के जिन लम्हों के लिए तरसे थे, मुट्ठी में बंद कर ले तो अच्छा है। समय की इस अविरल धारा में बह जाए तो अच्छा है। फुर्सत के इन लम्हों को मुट्ठी में बंद कर ले तो अच्छा है। हर लम्हे को ऐसा सजोएं कि वो दिलों में यादों का एल्बम बन जाए तो अच्छा है। तो इसी के साथ ख़त्म करती हूँ अपनी इस बात को। Enjoy and take care. Stay home, stay safe. Bye bye.